नए कानून और एनपीआर को लेकर मोदी सरकार अपने कदम पीछे हटाने को तैयार नहीं है, बल्कि अब तो उसने सभी राज्यों की बैठक बुलाने का भी फैसला लिया है। लेकिन मोदी सरकार के इस अड़ियल रुख के आगे पश्चिम बंगाल की सीएम Mamta बनर्जी भी जिद्दी बन गई हैं। उन्होंने न सिर्फ बैठक में जाने से इनकार किया है, बल्कि सरकार को ललकार भी दिया है। नए कानून को लेकर देश दो धड़ों में बंट गया है, जहां एक तरफ मोदी सरकार है तो दूसरी तरफ विपक्ष, जो लगातार लामबंद होकर मोदी सरकार की घेराबंदी कर रहा है। विपक्ष की इस आवाज में ममता के सुर काफी मुखर हैं। जी हां, नागरिकता पर अपना अलग झंडा बुलंद करने वाली Mamta Banerjee ने अब एनपीआर में मोदी सरकार की बैठक में भी जाने से इनकार कर दिया है। उन्होंने साफ कहा है कि राज्य सरकार की तरफ से कोई सचिव स्तरीय या अन्य प्रतिनिधि भी बैठक में नहीं पहुंचेगा। ममता ने कहा कि सरकार कोई भी प्रस्ताव लाए, हम उसको स्वीकार नहीं करेंगे। हमारे राज्य में केंद्र की मनमानी नहीं चलेगी। Mamta Banerjee ने आज जहां सरकार की बैठक में शामिल होने से इनकार किया है, तो वहीं पिछले दिनों वो विपक्ष की meeting में भी नहीं पहुंची थी। दोनों ही बैठकों में शामिल न होने को ममता की बड़ी रणनीति के तौर पर देखा जा रहा है। दरअसल पश्चिम बंगाल में 2021 में विधानसभा के चुनाव होने हैं, इसीलिए ममता खुद को बड़े मोर्चे पर खड़ा करने की कोशिश कर रही हैं। न ही वो विपक्ष के साथ हाथ मिला रही हैं, न ही सरकार के खिलाफ खामोश बैठी हैं। राजनीति के जानकार मानते हैं कि ममता बंगाल की जनता को दिखाना चाहती हैं कि वो उनके मुद्दे खुद बुलंद आवाज में उठाती हैं। ममता इस बात को अच्छे से जानती हैं कि अगर नागरिकता के मुद्दे पर ढील दी गई तो बीजेपी और विपक्ष के लिए बंगाल की राह आसान हो जाएगी, इसीलिए वो खुद मोर्चा संभाले हुए हैं। अब देखना होगा कि उनकी ये रणनीति कितनी कारगर साबित होती है। DB Live की रिपोर्ट।